ताजा अप्टेट और लेटस्ट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें सुपस्टा संजय दत की बायोपिक फिल्म, संजूप में उनका किरदार निभाने वाले अभिनेता रंबीर का पूरा बगली कुछ फिल्मों में एक्शन किरदार करते दिखेंगे उनकी अपक्मिन फिल्म शमशेरा और ब्रमास्तर में रंबीर एक्शन रोल करते नजर आएंगे रंबीर ने बताया कि लवबॉय किरदार कर करके वह ठक चुके हैं रंबीर ने कहा कि मैं अब कुछ नए तरह के किरदार करना चाहता हूँ बता दे की रंबीर कपूर ने अपने करिया के शुरुआती दौर में कई रोमेंटिक फिल्में की राजकुमार हिरानी निर्देशिक फिल्म संजूप में उनके काम को काफी पसंद किया गया है फिल्म बॉक्स ओफिस पर पहले ही दिन में 35 करोड रुप्य से ज़्यादा की कमाई करने में काम्याब रही है इसी इंटर्वियू में रंबीर ने कहा कि उन्हें तकरीबन 10 साल बाद इस बात का असास हुआ कि आउडियंस से बड़ा कुछ भी नहीं होता है प्रिटिक्स महस दस लोग है, फाइनल जच्मेंट ओडियंस देती है मालूम हो कि फिल्म संजू के लिए रंबीर का तक करीबन 8 महिने तक स्क्रीम टेस्ट हुआ था उन्हें ने बताया कि घंटों तक मेक अप होता था, हेर और स्किन लगाई जाती थी और हर बार स्क्रीम के सामने आने पर मेकर्स निराश हो जाते थे कुछ देर बाद यह सारी प्रक्रिया फिर से शुरू की जाती थी प्रणवीर ने कहा कि यह फिल्म उनके लिए एक ड्रीम प्रोजेक्ट थी उन्हें यह फिल्म ऐसे मौके पर मिली जब वह वाकए ऐसी किसी फिल्म का इंतजार कर रहे थे यदि आपको हमारे द्वारा बताई गए जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद